सबसे बड़ी बात तो ये रही कि वे एक समय पर चंडीगढ़ के मेयर भी हुआ करते थे, तो फिर मेयर से लेकर उन्होंने Haryana विधानसभा के अध्यक्ष पद का सफर कैसे तय किया, आज के इस एसएनए में हम जानेंगे कि कैसे वो राजनीति में शीर्ष पर पहुंचे। नमस्कार, स्वागत है एसएनए में। भारत आज का वो शो जो खबरों का विश्लेषण करता है, और खबरें वो किससे, वो कहानियां कौन सी होती हैं, वो होती हैं जिन्हें आप जानना चाहते हैं, जिन्हें आप समझना चाहते हैं। gyanchand gupta का जन्म सन 1948 में हुआ था। वे 74 वर्ष के हैं। Haryana विधानसभा के अध्यक्ष gyanchand gupta का चंडीगढ़ की राजनीति से पुराना नाता है। असल में gyanchand gupta ने अपना राजनीतिक सफर चंडीगढ़ भाजपा से ही शुरू किया था। नगर निगम के पहले कार्यकाल के दौरान वह भी मेयर रह चुके हैं। मेयर बनने के बाद उन्होंने दूसरे कार्यकाल के दौरान फिर से भाजपा की टिकट पर सेक्टर 20 और 33 के वार्ड से चुनाव लड़ा था। मेयर और पार्षद के तौर पर सफर। gyanchand gupta वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से 2001 और 2001 से 2006 तक चंडीगढ़ नगर निगम के पार्षद रह चुके हैं। वे उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में चंडीगढ़ के मेयर भी रहे हैं। इसके अलावा वे उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे, तिरानवे से पिचानवे और पिचानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे में चंडीगढ़ भाजपा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। उन दिनों नरेंद्र मोदी यानी कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चंडीगढ़ भाजपा के प्रभारी होते थे। इस अवधि के दौरान gyanchand gupta और नरेंद्र मोदी के अच्छे संबंध रहे हैं। चंडीगढ़ का मेयर पहली बार बना विधायक। gyanchand gupta ऐसे पहले विधायक हैं जो चंडीगढ़ के मेयर भी रह चुके हैं, क्योंकि चंडीगढ़ से मेयर रहा हुआ नेता आज तक ना तो विधायक बना है और ना ही मंत्री बना है। साथ ही gyanchand gupta नगर निगम के ऐसे पहले पार्षद रहे हैं जो अपना कार्यकाल पूरा करने से पहले इस्तीफा देकर किसी राज्य की राजनीति में शामिल हुए हैं। ये रिकॉर्ड भी उनके नाम दर्ज है। साल 2004 में Haryana की राजनीति में हुए थे शामिल। चंडीगढ़ नगर निगम के दूसरे कार्यकाल के दौरान ही gyanchand gupta ने Haryana की राजनीति में शामिल होने का फैसला किया। बात साल 2004 की है जब उन्होंने पार्षद पद से इस्तीफा दे दिया और तब gyanchand gupta पहली बार Haryana भाजपा के कैशियर यानी कि खजाना मंत्री बने थे। Haryana की राजनीति का सफर। gyanchand gupta ने भी चंडीगढ़ नगर निगम से इस्तीफा देकर Haryana भाजपा की राजनीति यानी सक्रिय राजनीति की ओर कदम बढ़ाया था। Haryana भाजपा में gyanchand gupta 2003 से लेकर 2006, फिर 2009 से लेकर 2012 तक कैशियर और फिर 2006 से 2008 में Haryana भाजपा के उपाध्यक्ष रहे हैं। इसके अलावा वे 2003 से अब तक Haryana भाजपा में traders cell, investors cell, cooperative cell के इंचार्ज भी रहे हैं।
भाजपा में 35 साल की है gyanchand gupta ने मेहनत। जी हाँ, gyanchand gupta भाजपा में 35 सालों से ज्यादा वक्त से सक्रिय हैं। 2014 में वे पहली बार विधायक बने। हालांकि वे 2009 भी, में भी पंचकुला विधानसभा क्षेत्र से भाजपा की टिकट पर चुनाव लड़े थे, लेकिन हार गए थे। पार्टी ने दोबारा उन पर विश्वास जताया क्योंकि उनकी मजबूत पकड़ की वजह से उन्हें दोबारा चुनावी मैदान में उतारा और वो इस बार जीत भी गए। चंडीगढ़ की राजनीति से पीएम मोदी से हुए थे करीब। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि चंडीगढ़ भाजपा की राजनीति करते हुए gyanchand gupta प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीब हुए थे, क्योंकि नरेंद्र मोदी उन्नीस सौ पचानवे में चंडीगढ़, पंजाब और हरियाणा के संगठन मंत्री रह चुके हैं। चंडीगढ़ नगर निगम के मेयर रहते हुए gyanchand gupta ने कई विकास के काम भी कराए और उनके मुरीद मोदी हुए थे। उसके बाद से उनका लगातार उनसे मिलना जुलना लगा रहा, जिससे वो करीब एक दूसरे के रहे। चंडीगढ़ के व्यापारी नेता भी रहे gyanchand gupta. जी हाँ, लाला जी भी रहे हैं gyanchand gupta जी। यानी कि राजनीति में आने से पहले वो चंडीगढ़ में व्यापार करते थे, वो व्यापारी नेता भी रहे हैं। चंडीगढ़ के व्यापारियों की समस्याओं को भली भांति जानते हैं। व्यापार मंडल के चेयरमैन चिरंजीवी ने एक बार कहा था कि उन्हें बहुत खुशी है कि शहर का कोई व्यापारी Haryana विधानसभा का स्पीकर बना है। तब उन्होंने बड़े गर्व से कहा था कि gyanchand gupta खुद व्यापारी हैं, ऐसे में हरियाणा के व्यापारियों की समस्याएं जल्द वह दूर कर देंगे, ऐसा उन्हें विश्वास है। तो उनके साथी भी उन पर इतना विश्वास जताते हैं, उन पर इतना विश्वास रखते हैं, क्योंकि वो जमीन से जुड़े हुए नेता हैं। पंचकूला ने लिखी विकास की इबारत। जी हाँ, आपको ये जानकर ताज्जुब होगा कि जब से वो पंचकूला के विधायक बने हैं, फिर वो विधानसभा स्पीकर, विधानसभा अध्यक्ष बने हैं, उसके बाद से पंचकूला में विकास हुआ है, बहुत ज्यादा विकास हुआ है। पंचकूला में आज के समय में जो आप विकास देख रहे हो, उसमें कहीं ना कहीं बड़ा हाथ gyanchand gupta का है। स्थानीय विधायक एवं विधानसभा अध्यक्ष gyanchand gupta पिछले आठ सालों की मेहनत का रंग है, यानी कि उनकी मेहनत का ही रंग है जो धरातल पर दिखाई देता है। क्षेत्रवासियों की कई दशकों पुरानी मांगे पूरी हुई तो बड़ी संख्या में नई परियोजनाओं ने भी दस्तक दी। तरक्की की इस रफ्तार का लाभ जहां क्षेत्र की जनता को मिला, वहीं गुप्ता की छवि विकास पुरुष की बन गई। इन योजनाओं में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के लोग समान रूप से लाभान्वित हो रहे हैं। फिर बात चाहे टांगरी नदी पर बने पुल की हो, पंचकूला सेक्टर 19 को शहर के शेष हिस्सों से जोड़ने वाला रेलवे ओवरब्रिज की बात हो, कालका जीरकपुर हाईवे की डिजाइनिंग को सही करवाने का काम हो, ऐसे ही अनेक कार्य हैं जो gyanchand gupta ने कराए हैं और जिनके लिए उनको याद रखा जाएगा।
साल 2019 में बने थे विधानसभा अध्यक्ष। जी हां, आपको बता दूं कि वो साल 2019 में विधानसभा चुनाव के बाद gyanchand gupta सर्वसम्मति से Haryana विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए थे। उनका नाम सबसे पहले प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने प्रस्तावित किया था। उसके बाद उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने भी गुप्ता जी का नाम प्रस्तावित किया। बता दें कि इससे पहले gyanchand gupta पिछले विधानसभा में भाजपा के मुख्य सचेतक यानी कि चीफ व्हिप के तौर पर काम कर रहे थे। विधानसभा चुनाव में gyanchand gupta ने कांग्रेस के उम्मीदवार व भजन लाल के पुत्र चंद्रमोहन बिश्नोई को हराया था। उसके बाद वो विधायक बने और फिर आपके सामने वो अध्यक्ष हैं विधानसभा के। अध्यक्ष के तौर पर कार्यकाल के तीन साल पूरे gyanchand gupta ने अध्यक्ष के तौर पर तीन साल पूरे कर लिए हैं। अभी उनका कार्यकाल आगे भी जारी है। Haryana विधानसभा में सदन की कार्रवाई के दौरान भी वे काफी अच्छे से संचालन करते हैं। विधायकों को नाराज करने वाले अधिकारियों की सजा या फिर ई विधानसभा की स्थापना के परिणाम स्वरूप प्रतिवर्ष पांच से छह करोड़ रुपए की बचत की बात हो, जो उनके कार्यकाल में मुख्य आकर्षण रहे हैं। यानी कि उन्होंने ई विधानसभा बनाने में आगे कदम बढ़ाया और उसी की बदौलत Haryana की विधानसभा देश में चौथी ऐसी विधानसभा बन गई जो ऑनलाइन है। इसके लिए विधायकों को लैपटॉप, टैब प्रशिक्षण मुहैया उन्होंने करवाया है। इसके अलावा Haryana की विधानसभा में एक और बड़ा बदलाव हुआ है। Haryana विधानसभा का पूरा कामकाज हिंदी में शुरू किया जा रहा है। विधानसभा अध्यक्ष gyanchand gupta ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। यानी कि कहा जा सकता है कि आमूल चूल परिवर्तनों को बदलना उनके रिकॉर्ड में शुमार हो चुका है। Haryana विधानसभा गठन के छप्पन वर्ष के बाद यहाँ का पूरा कामकाज हिंदी में शुरू किया जा रहा है और ऐसे में सब हो रहा है अध्यक्ष gyanchand gupta की बदौलत। इन आदेश के बाद विधानसभा सचिवालय में सभी प्रकार के फाइल कार्य, पत्राचार और विधायकी कामकाज से संबंधित सभी प्रकार की कार्यवाही हिंदी भाषा में होगी। अब बात कर लेते हैं सम्मान की। उन्हें सिर्फ देश में, प्रदेश में ही नहीं, विदेशों में भी सम्मान मिला है। कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी ने gyanchand gupta को उपाधि दी है। विश्व की प्रतिष्ठित कैलिफोर्निया पब्लिक यूनिवर्सिटी ने gyanchand gupta को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से नवाजा है, क्योंकि gyanchand gupta ने राजनीति के अलावा समाज सेवा क्षेत्र में महत्वपूर्ण काम किए हैं। उनके इसी योगदान को देखते हुए कैलिफोर्निया पब्लिक यूनिवर्सिटी ने gyanchand gupta को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से नवाजा है। अगर आप उनके राजनीतिक कैरियर पर नजर दौड़ाएंगे तो वह निर्विवादित रूप से सबके चहेते राजनेता के तौर पर जाने जाते हैं। उनका सिर्फ उनकी पार्टी भाजपा के ही नेता नहीं बल्कि दूसरे दलों के नेता भी आदर करते हैं।
अभय सिंह चौटाला जैसे कद्दावर नेताओं को विधानसभा में शांत कराना gyanchand gupta जी को अच्छे से आता है। यह उनकी सशक्त शख्सियत को दर्शाने के लिए काफी है। अब देखना होगा कि अगले 2024 में क्या भूमिका में भाजपा की ओर से उनको रखा जाता है। लेकिन एक बात तो तय है, अभी तक उन्होंने जो भी पाया है उसके लिए हर राजनेता तरसता है। gyanchand gupta जी पर आप क्या विचार रखते हैं, क्या आपकी सोच है, क्या आप उनको मंझे हुए राजनेता के तौर पर देखते हैं? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और बहुत बहुत धन्यवाद कीजिएगा पूनम दुबे का, जिन्होंने आपके लिए ये रिपोर्ट लिखी, और धन्यवाद कीजिएगा कैमरे के पीछे हमारे मित्र दीपक का, जिन्होंने आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड किया। और कैमरे के सामने मैं आपका दोस्त यशपाल कंचन।